कि अज़िए आप लोग आज हम आपको अपने इस वीडियो में इलेक्टांस प्रोटांस और नुटांस जो की फंटामेंटल पार्ट के साथ अटम हैं उन पे बेस्ट तमाम टॉपिक्स पढ़ाऊंगा जैसे मास नंबर क्या है कि अखर आउम का है इसो टोप्स किया है इसो वार्ट किया है on a sonra चाहिए तो व गश्ताम घ्र बेस्टरप्र पार्ट अभी तो सबसे पहले अपनिक नंबर Atomic number This atomic number is represented by Z Atomic number के होता है Number of Protons Present in Present in the Nucleus Of an Atom Is called Atomic number Is called Atomic Number This is another number of Protons present in The Nucleus Of an atom is called Atomic number किसी भी Atom के Nucleus में जितने Protons present होते हैं वही उसका Atomic number होता है मैं आपको हैंको हैं हैं सकती है Atomic number नमबर अपन इस number of Protons वह लहीं के Atomic Number Equal to Number of Protons और हमको पता है कि किसी भी आइटम में नमबर आफ प्रोटांस और नमबर आफ एलेक्टांस दोनों से मोते हैं तो अगर कोई नूटल आइटम दिया हुआ है आगर उसमें प्रोटांस का अब नहीं कर पा रहे है करें तो उसके बाहर हैं उनके एलेक्टानों की संखार क mean कि know अ선बर में अ नुक्लियस के बाहर जितने भी इलेक्टांस रिवाल्व करने हैं उनकी संख्या भी अटाभी नुक्लियस में पाए जाता है नुक्लियस मैंने उनकी आपको एकजाम्बल देना चाहता हूं सिंबल नहीं है रिकला एक नम्बर नंबर लिखा रहता है जो नीचे वाला नंबर होता है इसा को हम आबिकी नंबर कहimarाुत और उपर के ब्न काते हैं इसकोमयन देनांध काते हैं नमबरा प्रोटान स्टोरेट इन दे नुबलियस आफ एन एलिमिट या आफ एन एटम इसी को हम एटामिक नमबर के नाम से जाते हैं नेक्स वन अगला टापि में आपको बुदाऊंगा मास नमबर आई ये देखते हैं वोट इज मास नमबर मास नमबर क्या बता है टोटल नमबर आफ प्रोटांस आइंड नुट्रांस लुट्रांस प्रीजिए ब्रीजक प्रीजसर्ण इस मास नमबर को हम एस से डिफाइन करते हैं मास नमबर जो होता है कि इस मालिक आई यह कैटल एभी दिखते हैं एस इकल टू नमबर आफ प्रोटांस प्लस नूटांस प्रोटांस और नूटांस के टोटल सम को ही हम मास नमबर के बराबर कहते हैं अब इस में इस में आपको बता हूँगा कि मास नमबर इस एप्रॉक्सिमेटली इक्वर टू एटामिक मास एटामिक मास के लेख़ बराबर होता है एक कैसे होगा क्योंकि मास नबर निटिकेट करता है इसका मत अखिए प्रोटान प्लस नूटान इसके मास नमबर लेकिन अगर हम अगर डूटान प्लस नूटान और प्लस इल्टान पिछले विडियो मैंने आको गता हका कि the mass of the electron is very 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 less which can be taken as negligible 0.0005486 Amea होता है जिसकी बाई बहुत कम होती है इसलिए P plus N और यहां this is approximately equal to P plus N plus C तो इसलिए हम कहेंगे कि mass number is approximately equal to atomic mass जैसे इहां example बता तुम आपको अगर हम किसी भी element की बात करें है किसी बेलिमेंटेसे मालो हाइडोजन का mass number 1 हो गया और इसका atomic mass 1.008 यह ध्यान जीएगा यह 1.008 is the atomic mass और 1 is the mass number अग्दर हाइडोजन तो इस तरह से आप जाने इस टॉपिक में mass number क्या होता है अब अगर हम वो mass number और atomic number पता चल गया तो हम किसी भी item के जो fundamental particles से हम उनका calculation कर सकते हैं लेकर सी जैसा कि भी माय आपको बताऊंगा कि किसी भी item में जो नंबर आफ प्रोटांस और नंबर आफ नूटांस होते हैं उनकी क्या इस्तिती होती है कैसे वो प्रजेंट होते हैं माले हमने की एजामबल लिया sodium इसका atomic number 11 और mass number तो यहां इसका atomic number देखेंगे atomic number is equal to 11 this implies number of protons कितना होगा is equal to 11 और किसी भी item में since it is the neutral कोई भी item neutral होता है तो number of protons अगर 11 है तो therefore number of electrons भी 11 होगा अब उपर वाला देखते हैं mass number is equal to क्या होगा mass number is equal to होता है number of protons plus neutron mass number की value है 23 is equal to proton की value आपको पास 11 है और neutron की value आपको नहीं पता है तो this implies n is equal to 23 minus 11 तो यहां से हमको पता जो है अगर हमको mass number और atomic number पता है तो we can calculate the value of number of protons जो 11 है इसके लिए number of electrons 11 है इसके लिए और number of neutransfer to 12 है तो इसका जो मैं future में या बाद में अगले वीडियो में आपको बता हूँगा कि अगर हम इसका electronic configuration करें sodium atomic number 11 इसका electronic configuration देने तो 2,8,1 यह बोर और बरी के रूल के हिसाब से है तो मैं आपको इसका item का structure बाना चाहता हूँ यह इसके बीच में nucleus होगा और nucleus के बाहर तीन circular cells होंगे यह energy levels होंगे किसी को electronic configuration के तो मैं आपको बताना चाहता हूँ it is the nucleus, nucleus में बीचा protons और neutrons होते हैं तो यहाँ 11 proton और 12 neutron हमने mention कर दिया और इसके बाहर 3 cell दिखाई दे रहे हैं 3 energy level दिखाई दे रहे हैं तो पहले में 2 electron 1 & 2 जैसा कि दिखाए गया हैं दूर्से में 8 electron 1,2,3,4,5,6,7,8 और दिखाई एक electron है तो इस तरह से it is the atomic structure of क्या बोलेंगे इसको this is the atomic structure of sodium atom यह sodium atomic structure है जिसमें 11 protons है 11 electrons है और 12 neutrons है इस तरह से हम किसी भी atom का structure बना सकते हैं अगर हमको mass number और उसका atom नमबर पता है अब इसके बाद अगला topic बिटा में आपको बताऊंगा जो ही number of electrons, protons और electrons पर depend है इसमें isotopes, isovars, isotones और isoelectronic के नम से जानते हैं one by one I will tell the definition and example both चले देखते हैं अगला topic क्या है isotopes, हो सकता है इस topic को आपने अलगला बोड के किसली कर्चाह में पढ़ा हो, किसी किसी बोड में पिसली कर्चाह में होगा isotopes isotopes का मतमता समान स्थान वाले तो दब कहेंगे items of same element having same atomic number but different mass number are called are called isotopes देखिए किया लिकामने items of the same element having same atomic number but different mass number are called the isotopes बहुल साइक्पल्स है जैसे माले पहला H11 H12 और H13 इसको हैंगे this is known as the hydrogen this is known as the deuterium या इसको हैंगे tritium अगर हम इसमें यह चीज़ देखें hydrogen में number of proton is equal to eta होगा one number of electron one होगा और number of neutron zero होगा one minus one is equal to zero इसमें देखेंगे तो number of proton one होगा number of electron one होगा और number of neutron होगा two minus one is equal to one और यहां होगा number of proton is equal to one number of electron is equal to one carbon जिसके nucleus में neutrons नहीं होते हैं इसलिए hydrogen के nucleus में केवल अग्यवल proton होता है तो इसके अलावा बहुत सारे examples फिर मैं एक example यहां देख दे रहा हूँ अगर है इसका दूसरा example लिखें तो carbon 612 carbon 613 carbon 614 carbon 6 carbon 612 carbon 613 carbon 614 इसका मदल होगा अगर हम इसको नाम कहें तो इसको पढ़ेंगे carbon 12 इसको पढ़ते हैं carbon 13 और इसको पढ़ते हैं carbon 14 तो इस तरह से आपने देखा इनका atomic number same and mass number different इनका atomic number same and mass number different therefore they are known as the isotopes very good अब अगलाट आपक जो होगा इसको कहेंगे isobars जहां से देखेंगे isotopes, isobars इसके बहुत पार questions पूछा जाता है और board exam में इसका definition की पूछा जाता है लेकिन इसमें हमको number plus लगाने की पूछ दिया जाता है उसको अगर आप जानेगे तभी आप इसका number plus solve पार सकते हैं क्या है? isobars isobars क्या होगा? अगर इसका definition कहा है? items of different items of different element having same mass number but different atomic number but different atomic numbers are called isobars deserve होँगा items of different elements having same mass number but different atomic numbers are called isobars मतब ऐसे item जो different elements के हों जिनका mass number तो same होता है लेकिन उनका atomic number different हो उसी को हम isobars कहते हैं तब बता होँगा example क्या होगा? आर्गन ले ले लिजे potassium फोटेशियम ले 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 आर्गन का है अगर हम mass number 40 mass number 40 मैं आपको बता दू कि कि किसी भी elements के isotopes पाय जाते हैं तो isotopes में mass number different हो सकता है कि आर्गन का यह ऐशोटो आर्गन 40, potassium 40 और calcium 40 तो इस तरह से हम ने हमने हाँ देखा proton के संख्या होगे 18 इलक्टान की भी संख्या होगी 18 और neutron की संख्या होगी 40-18 इस व्लेटो u 22 इसमें proton के संख्या होगी 19 और यूट्रां के संक्या भी — 19 और निउटान के संक्या हो जाहें 40-19 रिफल्टो 21 इसके लिए निकालेंगे मैं इसको separate करदे न और सम्मेश में बजुन सेहो अनके लिए वे 2 लॉटान के वेली हो गहे हो 20 और proxy — 20 इस बात्रत्षिघगा nữa होगे आइसो बार्स लेट सीव एक जांपल आपके समय में आगया आर्गन फोटी पोटेसियम फोटी एंट लेसियम फोटी अब मैं इला टापिक आप होता हूंगा आइसो टॉंस क्या होता है इसको देखेंगे आइसो टॉंस क्या होता है कि आइसे अलिमेंट्स आप दिफरेंट अलिमेंट्स है विए सीम नंबर आप नूट्रांस इन देर नूकलियस और काल्ड आइसो टॉंस आइसो टॉंस या लिखेंगे डेफिनीशन होगा इसको आइसों आइसों एटॉंस आइसों सीम आइसों सीम नंबर आइसों यूट्रांस प्रश्च व्श्च व्ट्रांगे इन देर नुकलियर्स आरकार्ड आरकार्ड आइसोटोंस आर आइसोटोंस जैसे एक्जांपल हमने लिया आइसोटोंस में करेंगे फिर्स एक्जांपल आरकार्ड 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 आरकार् तो आपने देखा कि सारे ही अलमेंट के नूकलियस में 20-20 नूम्टेंस नूकलियस क्यों से जमन्य में गया किसी भी elements के nucleus में किसी भी atom के nucleus में जब same number आपने हो tres अगला है आइसो इलेक्ट्रानिक क्या होता है कि ऐसे आयन्स या एटम जिनमें इलेक्टानों की संख्या सेम होती है उसे हम आइसो इलेक्ट्रानिक अगर आप इलेक्ट्रान्स आर सेम इन डिफ्रेंट आयन्स आर अटम्स जैसे हमने एक्जांपल लिया सपोज कि हमने सोडियम आयन ले लिया मैगनेशियम आयन ले लिया ऐलमीनिय आयन ले ले लिया यह तो आयन होगे आफ्साइड आयन ले लिया और नीया ले लिया ठीक है इस ताहil étant से अगर हम नंबर आफ इलेक्टान्स देखें, तो नंबर आफ इलेक्टान्स गड़ तो 10-1 गड़ तो 10, यह भी यहां भी 10 होगा, यहां भी 8-2 गड़ तो 10 होगा, यहां भी 9-10 गड़ तो 10 होगा, और यहां इसका इलेक्टानिक नमबर 10 होता ही है, तो therefore these are the ions and the element या atom जिसम आइसो इलेक्टानिक के नाम से जालते हैं, तो these were the topics based on the fundamental part के switch are presented to the item, अब अगले topic में या अगले वीडियो में, मैं आपको different atomic model जैसे, मैंने आपको Thomson's का atomic model और other food का atomic model बता दिया, अब इसके बाद मैं आपको Neil Bohr का atomic model बताऊँगा, और उसके बाद धेरे धेरे आपको मैं आपको बेंता जागा, थाइंक्यू सो मच